वैसे आपको आदत हो चुकी होगी, कभी जोईया मामा, कभी सुख्या मामा, कभी सुख्या मामा, कभी सुख्यू मामा, कभी सुख्यू जीजा। लेकिन एक बार फिर ध्यान से सुनिये सुखु मामा मर गया और इसके आगे जो कहा जा रहा है वो हम आपको अपने मुह से तो कम से कम नहीं सुना सकते। हिमाचल सरकार पिछली सरकार के समय खोले गए कई कार्यालियों को डी नोटिफाई कर रही है। इसके विरोध में बीजेपी हर विदानसवाक शेत्र में धरना प्रदर्शन कर रही है। शनिवार को जस्वां परागपूर में भी बीजेपी कारेकरताओं ने प्रदर्शन किया। पूर्व उद्योग मंत्री और बीजेपी विधायक बिकरम सिंधाकूर भी मौजूद रहे। विरोध प्रदर्शन तक सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन हद तो तब हो गई जब बीजेपी कारेकरताओं ने मुख्यमंत्री सुखुइंदर सिंग सुखु और उनकी धरमपत्नी के खिलाफ अभद्र नारेबाजी की। कारेकरताओं ने मुख्यमंत्री की धरमपत्नी को भी नहीं चोड़ा और उनके लिए भी गलत शब्दों का इस्तेमाल किया। हैरानी की बात ये है कि नारेबाजी के दोरान पूर्व उद्योग मंत्री और बीजेपी विधायक बिकरम ठाकुर सब कुछ सुनते रहे लेकिन किसी कारेकरता को रोकने की कोशिश तक नहीं की। गोर रहे कि ये वही विकरम ठाकुर है जो चुनाओ से पहले आशिरवाद लेने के लिए बलातकार के मामले में सजायाफता बाबा राम रहिम के दर पर आउनलाइन हाजरी लगा चुके हैं। कि कै कि ये वही दिनाजाद में सबस्क्राइच हो फिरयने कारेकरियां। कि अधिय हो ये दिनाजाद कारेकर अधालों.. तुर स्टिंधे ले खानगा साव सकत्राइब!